नमस्कार आज हम आपके लिए लाएं हैं किसी भी संख्या का SCF निकालने की शॉर्ट ट्रिक वो भी बहुत ही कम समय में यहाँ पर कुछ संख्याइं दे रखी हैं 10, 20, 30 जिसका SCF 10 है 21, 22 का SCF 21 है 16, 24, 40 का SCF 8 है आपने देखा हमने कितने कम समय में इन संख्याओं का SCF निकाल दिया आए आज की क्लास में इसी SCF की शॉर्ट ट्रिक के बारे में डिस्कस करते हैं SCF बेसिकली तीन शब्दों से मिलके बनाए हाइस्ट कॉमन फैक्टर सबसे पहले हम यहाँ पर तीन संख्याओं लेते हैं संख्याओं है 12, 16 और 20 हम उसके फैक्टर करेंगे तो यहाँ पर 12 का फैक्टर 1 होगा, 2 होगा, 3 होगा, 4 होगा, 6 होगा और 12 होगा फैक्टर का मतलब यह है कि यह संख्या किस किस से डिवाइड हो सकती है तो 12 एक से भी होगी, 2 से भी होगी, 3 से भी हो जाएगी, 4 से, 6 से और 12 खुद 12 से हो जाएगी इसी प्रकार हमने 16 के factor और 20 के factor ले लिए तो ये हमारा सबसे पहले term यानि factor का मतलब हुआ अब दूसरा term होता है common, common का मतलब है common लेना तो हम देखेंगे इसमें common factor कौन कौन से है तो देखिए सबसे पहले तो एक common जा रहा है उसके बाद दूसरा common factor जो है वो 2 है और उसके बाद जो common factor है वो है 4 यानि common factor हमारे कौन से हो गए, 1, 2 और 4 अब तीसरा जो शब्द है वो highest है तो highest का मतलब जो common factor आए है उनमें highest संख्या कौन सी है तो इसमें से सबसे highest संख्या 4 है यानि SCF जो होगा वो इन संख्याओं का 4 हो गया तो इस प्रकार हम किसी भी संख्या का SCF निकाल सकते हैं अब आते हैं हम SCF निकालने की short trick देखते हैं यहाँ पर कुछ examples दे रखे हैं एक एक करके हम सभी examples को discuss करेंगे सबसे पहला जो example है यहाँ पर 10, 20 और 30 है ऐसे case में सबसे छोटी संख्या को सभी से divide करेंगे यानि 10 को 10 से divide करेंगे divide हो जाएगा 20 को 10 से divide करेंगे divide हो जाएगा 30 को 10 से divide करेंगे divide हो जाएगा, यानि इस case में जो सबसे छोटी संख्या तीनों में होगी वो इसका SCF हो जाएगी अब हम next example को देखते हैं यहाँ पर सबसे छोटी संख्या 8 है 8 को 8 से divide करिये, divide हो जाएगी 20 को 8 से करिये, नहीं divide होगी 28 को 8 से divide करिये, नहीं होगी 24 को 8 से divide करिये, नहीं होगी यानि 8 जो है वो इन संख्याओं का SCF नहीं है, लेकिन आपको घबडाने की ज़रत नहीं है, अब हम क्या करेंगे यह जो सबसे छोटी संख्या है इसके 5 factors करेंगे तो इसका सबसे पहला factor 8 होगा उसके बाद 4 होगा 2 होगा और 1 होगा 8 से चेक करने की ज़रत इसलिए नहीं है, क्योंकि हम 8 से इसको पहले ही चेक कर चुके हैं अब उसके बाद क्या करेंगे उसके बाद जो उसकी next छोटी संख्या है यानि next छोटा factor है उसको लेंगे तो यहाँ पर next factor जो है वो 4 है यानि 8 को 4 से डिवाइड करेंगे डिवाइड हो जाएगा 20 को 4 से डिवाइड करेंगे डिवाइड हो जाएगा 28 को 4 से डिवाइड करेंगे डिवाइड हो जाएगा 44 को 4 से डिवाइड करेंगे डिवाइड हो जाएगा, यानि जो SCF होगा और वो यहाँ पर 4 हो जाएगा अब हम next example देखते हैं यहाँ पर क्या है? 16, 24, 40 16 से divide करिये, divide हो रहा है 24 को 16 से divide करिये, नहीं divide हो रहा है 40 को 16 से divide करिये, नहीं divide हो रहा है यानि इस case में 16 SCF नहीं होगा अब हम 16 के factor करेंगे तो 16 के जो possible factors होंगे वो पहला तो 16 ही होगा उसके बाद next factor 8 होगा उसके बाद 4 भी होगा, 2 भी होगा और 1 होगा तो हम 16 को तो चेकी कर चुके हैं तो इसकी possibility तो बनेगी नहीं अब हम क्या करेंगे? 16 को 8 से divide करेंगे, divide हो रहा है 24 को 8 से divide करें, divide हो रहा है 40 को 8 से डिवाइड करें, डिवाइड हो रहा है यानि इसका जो SCF होगा वो यहाँ पर 8 हो जाएगा अगला example देखिए यहाँ पर क्या है सबसे छोटी संक्या 24 है 24 को 24 से डिवाइड करें, डिवाइड हो रहा है 6 भी होगा, 4, 3, 2, और 1, यह सब इसके possible factors होगे, अब हम इसके बाद जो 24 है, इसको तो जवरत ही नहीं है, 12 से चेक करेंगे, 34 को 12 से डिवाइड करें, डिवाइड हो जाएगा, 60 भी 12 से हो जाएगा, 84 भी 12 से हो जाएगा, 108 भी 12 से डिवाइड हो जाएगा, यहाँ जो SCF होगा, यहाँ पर 12 होगा, अब हम last example को देखते हैं, इसको देखके आपको घबडाने की ज़रत नहीं है, संख्या बड़ी जरूर है, पर देखने में आसान है, ऐसे case में क्या करेंगे, अगर हम 700 के factor करेंगे, तो परेशान हो जाएंगे, हम क्या करते हैं, जो common 0-3 में है, उसको हटा देंगे, cancel कर देंगे, अब हमारे पास जो संख्या बचेंगी, वो हमारी reach में आ जाएंगी, यानि आसान हो जाएंगे, यानि 75, 100 और 120 हो जाएंगी, 75 को 75 से करिए, हो जाएगा, 100 को 75 से divide करिए, नहीं होगा, 120 भी 75 से divide नहीं होगा, यानि ऐसे case में हम फिर से factor करेंगे, तो 75 का पहला factor 75 होगा, 25 होगा, 15, 5, 3 और 1 होगा, अब हम इसके बाद 25 से चेक करेंगे तो 75 को 25 से डिवाइड करिए डिवाइड हो जा रहा है 100 भी 25 से हो रहा है 120 पच्चिस से नहीं हो रहा है यानि हम 25 को accept नहीं करेंगे 15 से चेक करते हैं 75 को 15 से करिए डिवाइड हो रहा है लेकिन 115 से divide नहीं होगा यानि 15 भी इस case में accept नहीं किया जाएगा अब हम 5 से check करते हैं 75 भी 5 से हो जाएगा divide 100 भी 5 से divide हो जाएगा 120 भी 5 से divide हो जाएगा यानि इस case में जो SCF होगा वो 5 नहीं होगा SCF जो होगा वो इस case में 50 लिया जाएगा क्योंकि हमने zero को जो है वो cancel कर दिया था तो ऐसे cases में जो SCF होगा वो 50 माना जाएगा उमीद करते हैं आपको SCF निकालने की short trick अच्छे से समझ में आ गई होगी अगर मेरा channel अच्छा लगा हो तो इसे like और subscribe जरूर कीजिए जल्दी हम कोई नई short trick लेके आपके सामने आएंगे धन्यवाद